Haryana लोक सेवा आयोग ने आज एक नोटिफिकेशन निकाला है, आप देख सकते हैं Corrigendum नोटिफिकेशन है ये। Hydrologist एंड Geophysicist की जो पहले vacancy निकाली थी एडवर्टाइजमेंट नंबर दस बटा दो हज़ार बाईस के थ्रू, उसमें कुछ संशोधन किया गया है। संशोधन है एज लिमिट में। देखिए, जब वो एडवर्टाइजमेंट निकाली गई थी ये वाली दस बटा दो हज़ार बाईस, तब उसमें एज लिमिट रखी गई थी अठारह से चालीस वर्ष। लेकिन बाद में Haryana सरकार ने नोटिफिकेशन निकाल कर कहा था कि जो एज लिमिट है Haryana में गवर्नमेंट जॉब के लिए वो रहेगी अठारह से बयालीस वर्ष। तो अब इस एडवर्टाइजमेंट को दोबारा से री एडवर्टाइज किया गया है, तो अब लिंक ओपन किया जाएगा, अभी ओपन नहीं हुआ है, एक बार देख लेते हैं कब ओपन होगा। The candidate who wish to apply now can apply through online mode from सत्ताईस फरवरी से चार मार्च तक आप अप्लाई कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए। ठीक है, ऑनलाइन आप पेमेंट कर पाएंगे। It is clarified that the candidates who had applied earlier in response to advertisement number दस बटा दो हज़ार बाईस need not apply again. The eligibility of such candidate on account of education qualification will be determined as on छह जून दो हज़ार बाईस as per advertisement number इतना, and the eligibility of such candidate on account of age will be determined on or before the first day of the month next preceding the last date of the submission of application. तो जिसने पहले अप्लाई कर दिया था उसे दोबारा अप्लाई करने की जरूरत नहीं है। The age of new applicant against this corrigendum will be determined on or before the first day of the next first day of the month next preceding the last date of submission, that is एक फरवरी 2024 को आपकी जो है एज देखी जाएगी 18 से 42 वर्ष। बाकी सारी कंडीशंस जो हैं सेम रहेगी। कौन सी पोस्ट के लिए? Hydrologist एंड Geophysicist. तो एक बार मैं आपको ये एडवर्टाइजमेंट दिखा देता हूं जो पहले इन्होंने जारी की थी। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप एलिजिबिलिटी कंडीशन देख लीजिए। ये एडवर्टाइजमेंट जारी की गई थी, तो इसकी एक बार मैं आपको एलिजिबिलिटी बता देता हूँ। पोस्ट देख लीजिए आप, Hydrologist की और Geophysicist की एक एक vacancy है, जनरल कैटेगरी की है, तो किसी भी कैटेगरी से हो आप, आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप रिजर्व कैटेगरी से हैं तो आपको जनरल में अप्लाई करना पड़ेगा। ठीक है, और उसके बाद अब यहाँ पर एसेंशियल क्वालिफिकेशन दी गई है Hydrologist के लिए at least second class MSc या फिर एमटेक होना चाहिए जियोलॉजी में किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से, और साथ साथ आपने मैट्रिक या हायर एजुकेशन में एक सब्जेक्ट पढ़ी हो, कौन सी, हिंदी या फिर संस्कृत। ऐसे Geophysicist के लिए है सेकंड क्लास एमएससी हो, एमटेक हो जियो फिजिक्स में किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से, और साथ साथ आपने दसवीं या फिर उससे हायर एजुकेशन में हिंदी या फिर संस्कृत पढ़ी हो। तो मैंने आपको एलिजिबिलिटी कंडीशन बता दी है। एज लिमिट मैंने आपको बता दी 18 से 42 वर्ष है। देखिए यहाँ पर एज लिमिट कितनी लिखी है, जब उस वक्त एडवर्टाइजमेंट निकाली गई थी 20 से 40 और अब है 18 से 42। पे स्केल तिरानवे सौ से चौंतीस आठ सौ चौवन सौ ग्रेड पे रहेगा। ठीक है, तो अब आप अप्लाई करें। फीस देख लीजिए आप एक बार, जनरल कैटेगरी के लिए हज़ार रुपये, For male candidate of general and all reserve category, अब देखिए यहाँ पर पोस्ट ही जनरल कैटेगरी की है तो आपको जनरल वाली फीस पे करनी पड़ेगी। ठीक है, तो अब आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी कैंडिडेट्स तक इंफॉर्मेशन पहुंच जाए।